नमस्कार श्वागत है आप सभी का सीनियूस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रवास्तव महराश्ट्र विधानसभा चुनाव में जीत के बाद बीजेपी उत्साहित है इसे बीच पार्टी दिल्ली के आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भी तैयारी में जुड़ गई है राजनीतिक दलों में सत्ताधारी आपको जहां सरकार विरुधी रुझानू से पार पाकर बीजेपी से लड़ना है तो वहीं कॉंग्रेस अपनी राजनीतिक जमीन वापस पाने के लिए दिल्ली नायात्रा निकाल रही है वहीं महाराश्ट की जीत के बाद बीजेपी की दिल्ली यूनिट ने रणनीती बनानी शुरू कर दी है सीधे नकत ट्रांसपर के फॉर्मूला पर आधारित महाराश्ट की लाटली बहना स्कीम जैसी यूजना दिल्ली में भी लाई जा सकती है देखिए पूरी रिपोर्ट महाराश्ट बिधानसबा चुनाव और यूपी उप चुनाव में भाचपा ने जीत हासिल कर एक बार फिर शांदार वापसी की इसे के चलते पार्टी बिना समय का वाय दिल्ली में होने वाले बिधानसबा चुनाव को लेकर अभी से तैयारियों में जुड गई है और इसको लेकर रननीती पर काम कर रही है बीजबी का मानना है कि महाराश्ट और मध्यप्रदेश में कल्यान कारी यूजनाओं की सफलता दिल्ली में भी दोहराई जा सकती है बतादे MP की तरह महाराश्ट में लाडली बहना यूजना की तहत 21-65 साल की महलाओं को हर महीने 1500 रुपे दिये जा रहे हैं ऐसे में ये तैय है कि बीजबी महला मतदाताओं को लुभाने के लिए दिल्ली में भी डायरेक्ट कैश ट्रांसफर यूजना को बड़ा मुद्दा बना सकती है जिसमें महला वोट बैंक उसके खातों में आ सके पाटी अपने घोशना पत्र में महला आधारित कई वेलफेर स्कीम को शामिल कर सकती है आपको घेरने के लिए बीजबी गंदी यमुना खस्ता हाल सडके बढ़ता प्रदूशन और मुख्यमंत्री आवाज जैसे मुद्दे पर फोकस करेगी साथी पाटी नौकरी की सुरक् पाटी के सूत्र बताते हैं कि इस योजना को जोरो शोडों से लागू करवानी की कोशिश आप पाटी करेगी ऐसे में किसी भी तरह की असफलता मिलने पर इसे मुद्दा बनाकर बीजबी चुनाव में उतरेगी हलाकी इस बार बीजबी बिष्टाचार जैसे मुद्दो के सहारे आम आदवी पार्टी के लिए मुश्किले बढ़ा सकती है ऐसे में माना जा रहा है कि विधान सबह चुनाव में बीजबी और आम आदवी पार्टी के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सीन्यूस भारत